Hello friends, welcome to YouTube channel Agri with Avant. Today we discuss about the agricultural and public finance. So let's start the video. Firstly we discuss about the agriculture finance. Agriculture finance क्या होता है? ये एक स्टडी होती है, मीन्स अध्ययन होता है किसका? Financing and liquidity services credit provides to farm borrowers. Means इसका मतलब क्या होता है कि जो फाइनेंस, फाइनेंस मीन्स जो पैसा फंडिंग प्रोवाइड करने का काम करता है, और जितनी भी लिक्विडिटी सर्विसेज होती हैं, लिक्विडिटी सर्विसेज बेसिकली जो कैश फ्लो से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज होती हैं और जो पैसा प्रोवाइड करने का काम करता है फार्म बोरोवर्स को, मीन्स जो हमारे किसान हैं या जो भी बड़े-बड़े फार्म हाउस हैं, उनको जो पैसा उनको उधार चाहिए होता है तो उनको जो प्रोवाइड करने का जो सारा काम करता है वो हमारा एग्रीकल्चर फाइनेंस होता है, ठीक है। इसलिए इसमें हम क्या-क्या कंसिडर करते हैं एग्रीकल्चर फाइनेंसिंग के अंदर, जो फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज होते हैं जो लोन प्रोवाइड करते हैं एग्रीकल्चर को। इंटरमीडियरीज का एग्जांपल कौन सा हमारा, जैसे कमर्शियल बैंक हो गया, जो बड़े-बड़े किसानों को भी और छोटे किसानों को भी सबको ऋण देने का काम करते हैं, नाबार्ड हो गया हमारा, ठीक है। और जो फाइनेंशियल मार्केट्स होती हैं, देखो फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज का और फाइनेंशियल मार्केट्स का, in which intermediaries obtain their loanable funds. देखो एग्रीकल्चर को तो फंड कौन करेगा, फाइनेंशियल इंटरमीडियरीज, जैसे बैंक ने प्रोवाइड कर दिया, लेकिन बैंक के पास भी तो कहीं से कहीं से पैसा तो आएगा ना, तो वो पैसा कहाँ से आता है, वो फाइनेंशियल मार्केट से पैसा आता है। तो उस फाइनेंशियल मार्केट की भी और हम इंटरमीडियरीज की दोनों की स्टडी को एग्रीकल्चर फाइनेंस के अंदर काउंट करते हैं, ठीक है। फिर हमारा आता है एग्रीकल्चर फाइनेंस की डेफिनेशन। देखो डेफिनेशन इतना कोई कॉम्प्लिकेटेड, अ, मैटर नहीं होता, इसलिए मैं इनका सिर्फ मेन मोटिव और इनका समझा देता हूँ आपको, फिर आप इनको खुद ही रीड कर लेना। देखो इकोनॉमिक स्टडी होती है ये फंड को बोरो करने के, मीन्स जो किसान हैं, जो फार्मर्स हैं, वो फंड को बोरो करते हैं, मीन्स पैसे को उधार लेते हैं, और उनकी जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन होती है वो सारे के सारे जो ऑपरेशंस होते हैं फार्म लीडिंग एजेंसीज के, और जो सोसाइटी के इंटरेस्ट में होते हैं, और जो एग्रीकल्चर को क्रेडिट प्रोवाइड करने का काम करते हैं, वही हमारा क्या होता है, इसकी मेन डेफिनेशन होती है एग्रीकल्चर फाइनेंस की, मूरे द्वारा दी गई थी उन्नीस सौ तिरपन के अंदर। फिर हमारा आता है टंडन और दोनियाल द्वारा दी गई थी। इसमें क्या था, ये AGRICULTURE ECONOMICS की एक ब्रांच है, agriculture financing, agriculture financing branch है किसकी, AGRICULTURE ECONOMICS की, और जो किससे डील करती है, विद फाइनेंशियल रिसोर्सेज, जो भी हमारे फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, जो इंडिविजुअल फार्म यूनिट्स, हम इसमें आगे देखेंगे कि माइक्रो फाइनेंसिंग क्या होता है, माइक्रो फाइनेंसिंग क्या होता है, ठीक है। जो हमारे इंडिविजुअल फार्म यूनिट्स के से रिलेटेड जितने भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज होते हैं वो हमारे एग्रीकल्चर फाइनेंस के अंदर काउंट होते हैं, ठीक है। ये बेसिकली माइक्रो, अ, एग्रीकल्चर फाइनेंस से रिलेटेड डेफिनेशन है। फिर हमारा आता है पब्लिक फाइनेंस। पब्लिक बेसिकली क्या होता है, जो सबके साझे का सिस्टम होता है, जैसे हमारी सरकारें होती हैं, स्टेट सेंटर, उनके अंदर जो फंडिंग की प्रोसेस होती है वो सारी की सारी हमारी पब्लिक होती है, ठीक है।
प्राइवेट तो हमारी सबकी अलग अलग होगी। पब्लिक फाइनेंस किस चीज़ से डील करती है? Income and expenditure of public authorities. देखो सरकारों का मेन मोटिव क्या होता है सर, जो फाइनेंसिंग का काम होता है उसमें क्या होता है, इनकम कहाँ से आती है गवर्नमेंट को और एक्सपेंडिचर कहाँ पे करती है। देखो ये इसी चीज़ से रिलेटेड होता है हमारा पब्लिक फाइनेंस। और इसके अंदर कौन कौन सी अथॉरिटीज़ हमारी रिलेटेड होती हैं? सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई हमारी केंद्र सरकार, जो राज्य सरकारें होती है हमारी स्टेट गवर्नमेंट्स अलग अलग स्टेट की, और जो हमारे लोकल जो पंचायत स्तर पर होती हैं वो हमारी सारी की सारी पब्लिक की इनकम को और उसके एक्सपेंडिचर को मैनेज करने का काम करती हैं, ठीक है। और ये किस चीज़ से रिलेटेड होता है, किस चीज़ से डील करता है? Problem of adjustments of income and expenditure of the government. Means government के पास पैसा कहाँ से आ रहा है, इनकम का सोर्स क्या है उसका, और वो एक्सपेंडिचर कहाँ पे कर रही है, वो स्कूल बनाने में कर रही है, वो हॉस्पिटल बनाने में काम कर रही है, जो जो भी उसके एक्सपेंडिचर है। और गवर्नमेंट का जितना भी फाइनेंस से रिलेटेड होता है वो एक्सपेंडिचर के हिसाब से होता है, वो इनकम के हिसाब से नहीं होता। जैसे हमारी है, हम इन जितनी ज़्यादा हमारी इनकम होगी उतना ज़्यादा हम एक्सपेंडिचर करेंगे, लेकिन गवर्नमेंट जो हमारी सरकार होती है वो एक अलग तरीके से काम करती हैं। उनको जितना ज़्यादा उनका एक्सपेंडिचर होगा, जितना ज़्यादा वो खर्चा करेंगे, वो उस हिसाब से इनकम को जनरेट करने का काम करते हैं, ठीक है। और गवर्नमेंट का प्रोसेस लगभग हमारे से उल्टा होता है, ठीक है। मेथड ऑफ एक्सपेंडिचर होते हैं जो पब्लिक बॉडीज़ के अंदर, और साथ में जो जो बोरोइंग करने का काम करती है पब्लिक बॉडीज़, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, operations of public finance. Means किस तरीके से वो एक्सपेंडिचर करेंगे, खर्चा करेंगे और कहाँ से वो उधार उठाएँगे, ये ये दो हमारे मेन ऑपरेशंस होते हैं पब्लिक फाइनेंस के, ठीक है। अब आती है डेफिनेशन पब्लिक फाइनेंस की। पब्लिक फाइनेंस की अलग अलग डेफिनेशन दी गई हैं। फर्स्ट दी गई थी हुग डेल्टन द्वारा। पब्लिक फाइनेंस किस चीज़ से कंसर्न होता है? Income and expenditure of public authorities, ठीक है, कि कहाँ से इनकम आ रही है, कहाँ पे एक्सपेंडिचर कर रही हैं और एक दूसरे के साथ उनकी क्या एडजस्टमेंट है। सिंपल डेफिनेशन है, कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। फिर आर आर द्वारा दी गई थी ये कि जो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स होते हैं सेंट जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के चारों तरफ घूमने का काम करती हैं, और प्रोसेस होती है जो गवर्नमेंट, जो हमारी गवर्नमेंट होती है वो एक्सपेंडिचर के ऊपर मेन उसका बेस होता है और वहीं एक्सपेंडिचर के हिसाब से वो पैसा उठाने का काम करती है। एक सिंपल डेफिनेशन दी गई है, इसमें ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। फिर हमारा आता है मैक्रो फाइनेंस। मैक्रो फाइनेंस क्या होता है, किस चीज़ से डील करता है ये? Different sources of raising fund for agriculture as whole in the economy. Means जो हमारा एग्रीकल्चर है वो कहाँ से फंड को रेज कर रहा है, उसके सोर्स क्या है, ठीक है, पूरी इकोनॉमी के अंदर। ऐसा नहीं इंडिविजुअल से कभी भी रिलेटेड नहीं होता मैक्रो। मैक्रो पूरी की पूरी होल इकोनॉमी में एग्रीकल्चर कहाँ से फंड रेज कर रहा है, ठीक है, और किस चीज़ से कंसर्न होता है ये लीडिंग प्रोसीजर किस प्रोसीजर के थ्रू आ रहा है वो, रूल्स क्या होंगे वहाँ पे, रेगुलेशंस क्या होंगी, मॉनिटर कैसे करेंगे हम, उसकी देखभाल करेंगे, कंट्रोल कैसे होंगे, जो अलग अलग एग्रीकल्चरल क्रेडिट इंस्टीट्यूशंस हमारे, वो उनके रूल रेगुलेशन प्रोसीजर सब कुछ इसमें वेल मेंटेन होता है। माइक्रो फाइनेंस इसी चीज़ से, इसी चीज़ को डील करता है। जैसे हमारा नाबार्ड है, वो प्रोसेस कैसे करेगा, प्रोसीजर क्या होगा उसका, उसकी रूल्स क्या होंगी, रेगुलेशंस क्या होंगी, ठीक है। ये हमारा एक एग्जाम्पल था। जो हेंस जो माइक्रो फाइनेंस है वो किस चीज़ से रिलेटेड होता है, financing of agriculture at aggregate level. Aggregate level क्या होता है, जैसे जैसे सैकड़ों हज़ारों इंडिविजुअल को मिला के हमारा पूरा एक क्या बनता है, एक कंट्री की जो नींव बनती है, जितने फार्मर्स हैं सबको मिला के, ठीक है, लाखों करोड़ों फार्मर्स को मिला के उनके पूरे के पूरे होल को हम क्या बोलते हैं, एग्रीगेट बोलते हैं। तो उसी चीज़ से रिलेटेड होता है हमारा माइक्रो फाइनेंस। ये अकेले एक इंडिविजुअल फार्म से कभी भी रिलेटेड नहीं होता। फिर हमारा आता है माइक्रो फाइनेंस। माइक्रो फाइनेंस क्या होता है, ये किस चीज़ से रेफर करता है, management of the financial management of the individual farm business units. Means जो इंडिविजुअल फार्म यूनिट्स हमारी, उनकी फाइनेंसिंग कैसे होती है, उनके अंदर जो फाइनेंशियल, उनके अंदर जो पैसा है, अलग अलग रिसोर्सेज है, वो कैसे मैनेज होते हैं, उसी चीज़ से रिलेटेड होता है हमारा माइक्रो फाइनेंस। अरे और किस चीज़ से कंसर्न होता है, किस चीज़ की स्टडी करता है कि जो इंडिविजुअल फार्मर्स हैं उनके सोर्स क्या है क्रेडिट के, मीन्स वो उधार कहाँ से लेते हैं और क्वांटम ऑफ क्रेडिट क्या है, वो कहाँ कहाँ से छोट इस सोर्स से कितना लेते हैं, उस सोर्स से कितना लेते हैं, इन सबको मैनेज करने का काम करता है। और साथ में है, कैसे वो अलोकेट करते हैं। देखो अब यहाँ पे लाइन पे आओ आप, how he allocates the same among the alternative uses within the farm. Means अगर उसने पैसा ले लिया तो वो इन्वेस्ट कहाँ पे कर रहा है, उसको उसको सीड के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, उसको मशीनरी के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, या फिर किसी अदर इनपुट के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है। मीन्स वो अपने रिसोर्सेज को, फाइनेंशियल रिसोर्सेज को कहाँ पे यूटिलाइज कर रहा है, ये भी इससे माइक्रो फाइनेंस इस चीज़ से भी डील करता है, ठीक है। मीन्स और साथ में और किस चीज़ किस चीज़ से कंसर्न होता है, future use of funds. Means भविष्य में हम उन फंड्स को, जो हमारे पास पैसा है, फाइनेंशियल कंडीशन है, उसको हम आगे कैसे यूज़ करेंगे, माइक्रो फाइनेंस उस चीज़ से भी डील करता है। फिर हमारा आता है कंक्लूजन। मीन्स मीन्स हमने मैक्रो और माइक्रो दोनों पढ़ा, तो इसका निष्कर्ष क्या है अब हम वो देखते हैं। मैक्रो फाइनेंस हमेशा डील करता है total credit needs of the agriculture sector. Means जो कृषि क्षेत्र हमारे पूरे देश का, उसकी पूरे उसकी क्रेडिट नीड कितना है, मीन्स उसको कितना उधार चाहिए, उसको कितना पैसा चाहिए, मैक्रो फाइनेंस इस चीज़ से डील करेगा, ठीक है। Terms and condition under which the credit is available, means वो कौन सी कंडीशंस हैं, जैसे हम किसी भी चीज़ को ऐप को भी डाउनलोड करते हैं, उनके अंदर उनकी भी टर्म एंड कंडीशन आती हैं। तो इसी तरह अगर हम उधार ले रहे हैं, क्रेडिट ले रहे हैं, तो उसकी टर्म्स एंड कंडीशन क्या हैं, किस कंडीशंस के ऊपर वो अवेलेबल है।
साथ में method of the use of total credit for the development of agriculture, means हम किस तरीके से उस पैसे को कहाँ कहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, जो टोटल हमारे पास पैसा टोटल क्रेडिट है उसको कृषि के विकास में कैसे यूज़ करेंगे। जबकि माइक्रो फाइनेंस किस चीज़ से डील करता है, financial management of individual farm business. एक सिंगल फार्म है, मान लें एक फार्म के अंदर 20 हेक्टेयर ज़मीन है, तो उसको वो फार्मर है तो उस अपने रिसोर्सेज को कैसे यूज़ करेगा, अपने पैसे के रिसोर्सेज को किस तरह यूज़ करेगा, वो माइक-, माइक्रो ECONOMICS में आता है। फिर हमारा आता है significance of AGRICULTURE AND PUBLIC FINANCE, means जो कृषि क्षेत्र का जो फाइनेंस है और जो पूरे के पूरे होल कंट्री का जो पब्लिक फाइनेंस है, वो उनका महत्व क्या है, उनका सिग्निफिकेंस क्या है। देखो एग्रीकल्चर फाइनेंस हमारे जो गरीब किसान हैं उनकी जो संपत्ति है उसको बढ़ाने में हमारी हेल्प करता है। साथ में जितने भी फूड वैल्यू चेन्स हैं, सप्लाई चेन हमारी, उसको दुरुस्त करने का काम करता है, क्योंकि हमें 2050 तक 9 बिलियन लोगों को लो-, 9 बिलियन लोगों का हमें पेट भरना है, तो उसके लिए हमें एग्रीकल्चर को और ज़्यादा बूस्टअप करना होगा। और बूस्टअप कैसे होता है, बूस्टअप होता है हमेशा क्रेडिट से, पैसे से, उसका फाइनेंशियल मैनेजमेंट हमें अच्छा करना होगा। और एग्रीकल्चर के अंदर जो फाइनेंस है, एग्रीकल्चर फाइनेंस है, वो प्रोवाइड करता है जो जितनी भी फाइनेंशियल सर्विसेज हमारी, और फंड प्रोवाइड करता है लॉन्ग टर्म के लिए। और जो ग्रीन इन्वेस्टमेंट होती हैं, ग्रीन, हमें ग्रीन वर्ड हमेशा जैसे ग्रीन एनर्जी, ग्रीन फ्यूल, ये वर्ड किसके लिए यूज कर, किए जाते हैं, जो हमारा सस्टेनेबल होता है, मीन्स जो लॉन्ग टर्म के लिए होता है, जो नेचर को इतना ज़्यादा हार्म नहीं करता। मीन्स हमें एग्रीकल्चर को भी तो ग्रीन बनाना होगा ना, क्योंकि आजकल हम ज़्यादा इनका जो केमिकल चीज़ रिलेटेड यूज़ कर रहे हैं, जो हमारे फार्म के जो इकोसिस्टम उसको ख़राब करने का काम कर रही है। इसलिए ग्रीन इन्वेस्टमेंट भी हो रही है ताकि जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर है उसको बढ़ावा दिया जा सके। और जो Agri फूड की जो वैल्यू चेन्स है, मीन्स सप्लाई चेन है पूरी की पूरी एग्रीकल्चर की, उसको इम्प्रूव करने का काम किया जा सके। इसके अंदर हमारा एग्रीकल्चर फाइनेंस हेल्प करता है, ये उसकी इंपॉर्टेंस है। साथ में, अ, दुनिया के अंदर 70% 2050 तक फूड की डिमांड बढ़ने वाली है, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बर्स्ट आउट हो रही है। और कम से कम हमें 80 बिलियन एनुअल इन्वेस्टमेंट चाहिए, मीन्स 80 अरब डॉलर जो यूएस डॉलर है उसकी इन्वेस्टमेंट चाहिए हर साल, ताकि हम इस डिमांड को मीट आउट कर सकें। और जो एग्रीकल्चर फाइनेंस है वो अज्यूम करता है और सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस उसका कहाँ पे, agro socio economic development of the country, both micro at both at micro and micro, means micro and macro level. Means जो हमारा एग्रीकल्चर फाइनेंस है, मीन्स जो कृषि क्षेत्र में जो हम निवेश कर रहे हैं, क्रेडिट देने का काम कर रहे हैं, उसका एग्रीकल्चर पे तो है ही हेल्प, साथ में जो हमारा समाज है, क्योंकि हमारा समाज किस चीज़ से मिल बना है, हमारा बेस कहाँ से स्टार्ट होता है, बेस होता है हमारा फार्मर से, और उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी तो देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगी, वो सोशल रूप से ज़्यादा आगे बढ़ेंगे तो देश भी आगे बढ़ेगा। तो देश की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए हमें एग्रीकल्चर फाइनेंस की सख्त ज़रूरत है, ठीक है।
बड़े स्तर पर भी, पूरे कंट्री लेवल पे भी, मैक्रो पे भी, और छोटे स्तर पे एक सिंगल किसान के स्तर पे भी, माइक्रो पे भी हमें इसकी ज़रूरत है। और जो एग्रीकल्चर है उसकी आपको पता ही है, लगभग 15-16% के आसपास देश की जो ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, जीडीपी है, उसके अंदर एग्रीकल्चर का कंट्रीब्यूशन भी है। अब हम आता, अब हमारा आता है rural areas home more than. देखो इंडिया की जो आबादी है आज भी वो लगभग 60-70% गाँव में ही रहती है। लगभग 1.1 बिलियन पीपल आज भी हमारे गांव में रहते हैं और बहुत सारे उनमें ज़्यादातर गरीब हैं लोग रूरल पीपल में। तो रूरल पुअर मेनली किसके ऊपर डिपेंड होते हैं, आपको पता है, रेन फेड एग्रीकल्चर और fragile forest for their livelihood. Mean जो हमारे छोटे मोटे जंगल हैं या फिर जो बरसात के आधार, आधार पर जो खेती होती है उसी के ऊपर ज़्यादातर किसान डेवलप अपना निर्भर हैं। पंजाब, हरियाणा, वेस्ट यूपी, इन कुछ रीजन्स को छोड़ के बाकी सब के सारे के सारे किसान किसके ऊपर डेवलप है, मीन्स डिपेंड हैं, वो है किसके ऊपर डिपेंड, रेन फेड एग्रीकल्चर। अगर बरसात होगी, थोड़ा मौसम ने साथ दे दिया तो अपना हो जाएगा गुजारा, वरना नहीं होगा। तो ये वाला सिस्टम है। तो इसलिए एग्रीकल्चर को फाइनेंस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि हम टेक्नोलॉजी को आगे लेके जा सकें और नया हमारा यूथ भी इसके अंदर इंगेज हो। ठीक है, ये हमारा इसका था सारा का सारा सिग्निफिकेंस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, और अपने जो भी अपने विचार हैं वो आप अपने कमेंट्स में छोड़ के जाना। Thank you friends.